एक्सिस स्मॉल कैप के पिछले दो साल के रिटर्न्स हैं 45.11 परसेंट के। Great. HDFC small cap के पिछले दो साल के रिटर्न्स हैं 52.40 परसेंट के। अमेजिंग। वहीं अगर हम एक लार्ज कैप म्यूचुअल फंड की बात करते हैं तो एक्सिस ब्लू चिप फंड के पिछले दो साल के रिटर्न्स गए हैं 27.25 परसेंट के। बस 27.25 परसेंट के रिटर्न्स। हमारे वाले ने तो 60 परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। आजकल सब लोग स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं। जिसको देखो सबके जुबान पे सिर्फ और सिर्फ स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड ही रखा हुआ है। और तो और कोई भी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के नीचे के रिटर्न्स की बात ही नहीं करना चाहता, जो कि ठीक भी है, क्योंकि स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड ने पिछले एक दो साल में जो रिटर्न्स दिए हैं, ऐसे रिटर्न्स ना तो लार्ज कैप म्यूचुअल फंड दे पाया है, ना ही कोई दूसरी कैटेगरी का म्यूचुअल फंड शायद दे पाया हो। मतलब जितना मुझे याद है, शायद आईसीआईसीआई बैंक का जो टेक्नोलॉजी फंड है उसने पिछले दो साल में अट्ठासी परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं, लेकिन वो एक सेक्टोरल फंड है तो उसकी बात हम इस वीडियो में नहीं करेंगे। तो क्या हर किसी को स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट कर देना चाहिए? क्या आपके लिए स्मॉल कैप कैटेगरी एक अच्छी कैटेगरी है? यही आज हम इस वीडियो में देखेंगे। और इस वीडियो में आज मैं बात करूंगा उन पांच सिनेरियो की या उन पांच तरह के लोगों की जिनको स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड से बहुत बहुत दूर रहना चाहिए। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है रंजन, आप देख रहे हैं योर एवरीडे गाइड। तो सबसे पहले बात करते हैं लो रिस्क टेकर्स की। तो जब स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट की बात आती है तो यहाँ पर तीन तरह के इन्वेस्टर आ जाते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं हाई रिस्क या फिर एग्रेसिव इन्वेस्टर्स, दूसरे आ जाते हैं मॉडरेट रिस्क टेकर्स और तीसरे आ जाते हैं लो रिस्क टेकर्स। इनमें से लो रिस्क टेकर्स वो लोग हैं जिनको स्टॉक मार्केट और ऐसे इन्वेस्टमेंट्स पर ज्यादा कुछ भरोसा नहीं होता। बस एक डर है जो कि ऐसे लोगों के मन में काफी ज्यादा बैठा होता है कि कहीं पैसा डूब ना जाए, मेरा पैसा मेरे पास ही रहना चाहिए, कल को कंपनी बंद हो गई तो क्या होगा, वर्ल्ड वॉर थ्री हो गया तो क्या होगा, स्टॉक मार्केट पर अगर कोई एस्टेरॉयड आगे गिर जाता है तो क्या होगा। तो ऐसे में लो रिस्क टेकर्स अपना अधिकतर पैसा या तो एफडी में या पीपीएफ में या फिर एनपीएस में, मतलब ऐसी जगह पे रखते हैं जहां से या तो गारंटीड रिटर्न्स मिलते हैं या जहां पर उनका पैसा कभी भी नेगेटिव में नहीं जाता, जहां पर उनके पैसे को नुकसान कभी नहीं होगा, जो कि एक इंडिविजुअल चॉइस है, इसमें कोई ज्यादा डिस्कशन वाली बात नहीं है। तो इसके बारे में हम किसी और वीडियो में कभी और बात करेंगे। तो अगर आप एक लो रिस्क टेकर हैं जिसने कभी भी अपना पैसा नेगेटिव में जाते हुए नहीं देखा या फिर आप कभी भी अपना पैसा फ्यूचर में नेगेटिव में जाते हुए नहीं देख सकते, तो ऐसे में आपको स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड से बहुत बहुत दूर रहना चाहिए। क्योंकि स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड जब ग्रोथ देता है तो बहुत अच्छे ग्रोथ देता है, काफी सरप्राइज कर देता है। वहीं दूसरी तरफ स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड जब डाउन होता है या फिर नेगेटिव रिटर्न्स देता है तो ये और भी ज्यादा सरप्राइज कर देता है। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ ये मैं आपको दिखा देता हूँ। इस वक्त जो आप मेरी स्क्रीन पे ग्राफ देख रहे हैं ये है निफ्टी स्मॉल कैप हंड्रेड का ग्राफ, यानी कि वो टॉप स्मॉल कैप हंड्रेड कंपनीज जो कि निफ्टी इंडेक्स के अंदर आती हैं। तो जैसे कि निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स है, ऐसे ही निफ्टी स्मॉल कैप हंड्रेड भी एक इंडेक्स होता है। तो मैंने जो ग्राफ बनाया हुआ है, ये मैंने ग्राफ बनाया हुआ है जनवरी 2007 से लेके, अगर मैं स्क्रॉल करके नीचे आऊँ तो आप देखेंगे ये ग्राफ बना हुआ है मार्च 2022 तक का। लेकिन इस वीडियो में जो मैंने ग्राफ लिया हुआ है उसमें डेटा मैंने खाली जनवरी 2022 तक का दिखाया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं जनवरी 2022। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्मॉल कैप ने कितने सारे सरप्राइजेस आपको दिए हुए हैं। रिसेशन के टाइम की बात करते हैं तो ये इंडेक्स छह हजार पॉइंट से गिर के सीधे तेरह सौ पॉइंट के आसपास तक आ गया था, जो कि एक बहुत बड़ा डाउनफॉल था। रिसेशन के बाद जब मार्केट रिकवर हुई थी तो यहाँ पर एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली थी, तो यहाँ पे ग्राफ सीधे ऊपर की तरफ गया था। यहाँ पर आपको कुछ भी खास ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी, यहाँ पर आपका ग्राफ बिल्कुल नेगेटिव में गया था। उसके बाद स्मॉल कैप इंडेक्स फिर से तेजी से ऊपर की तरफ गया, फिर से हॉरिजॉन्टल गया, फिर से तेजी से ऊपर की तरफ गया और दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार तक अगेन यहाँ पर ग्राफ जो है बहुत तेजी से नीचे की तरफ गया है और काफी नेगेटिव रिटर्न्स यहाँ देखने को मिले। उसके बाद जब कोरोना आया तो ये वर्टिकली डाउन गया और जो डेटा आप एक्चुअली में देखते हैं पिछले एक दो साल का, वो डेटा आप यहाँ से देखते हैं, यानी कि इस वाले बॉटम पॉइंट से लेके जनवरी 2022 तक का डेटा। तो ये है वो 50, 60 या 70 परसेंट के रिटर्न जो कि आपको देखने को मिलते हैं। तो अगेन यहाँ पर जो ग्राफ है बहुत तेजी से ऊपर की तरफ गया था। तो Small Cap Mutual Fund में आप कहीं पर भी एक कांस्टेंट ग्रोथ या फिर एक लीनियर ग्रोथ देखने को आपको नहीं मिलेगी। यहाँ पर बहुत ज़्यादा ups and downs ups and downs यहाँ चलते रहते हैं। यही वो चीज़ है कि स्मॉल कैप सेक्टर को लार्ज कैप सेक्टर से ज़्यादा वोलेटाइल और बहुत ज़्यादा रिस्की बोला जाता है। वहीं दूसरी तरफ अगर मैं आपको निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स का ग्राफ भी दिखा देता हूँ तो जैसा कि आप ये ग्राफ देख पा रहे हैं दो हज़ार आठ के रिसेशन के बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा एकदम से high level top and bottom देखने को नहीं मिलेगा। आप देखेंगे कि मैं यहाँ पर एक सीधी लाइन भी ड्रॉ कर सकता हूँ कि यहाँ पर जो ग्रोथ है वो कांस्टेंट एक ग्रोथ ऊपर की तरफ गई थी। बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स जैसे कि हमने स्मॉल कैप के केस में देखा था, यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। एक जो बहुत ड्रास्टिक बहुत तेजी से डाउन गया था वो गया था कोरोना के बाद, जो कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वर्टिकली मार्केट नीचे की तरफ गई है और उसके बाद भी एक कांस्टेंट ग्रोथ यहाँ पर देखने को ऊपर की तरफ मिली है। तो स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करने से ज़्यादा बेटर आपके लिए ये होगा कि अगर आप Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आप रिस्क भी कम लेना चाहते हैं तो आप या तो लार्ज कैप Mutual Fund में इन्वेस्ट कीजिए या फिर आप हाइब्रिड फंड्स में इन्वेस्ट कीजिए। आपको वहाँ पर बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन देखने को नहीं मिलेंगे, आपकी जो ग्रोथ है वो भी रेगुलर और कांस्टेंट ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी और आप भी वहाँ पर कंफर्टेबल रहेंगे। सेकंड हमारे पास आ जाते हैं न्यू इन्वेस्टर्स। तो अगर आप अभी इन्वेस्टिंग में बिगिनर हैं और आपने अभी कुछ समय पहले ही स्टॉक मार्केट और इससे रिलेटेड जो ऑप्शंस हैं उनमें इन्वेस्ट करना सीखना स्टार्ट किया है, तो अब क्योंकि आप सीख ही रहे हैं तो आपने कहीं ना कहीं पढ़ा या सुना जरूर होगा कि स्मॉल कैप में जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए। स्मॉल कैप में ग्रोथ पोटेंशियल बहुत हाई होता है, रिटर्न्स बहुत अच्छे मिलते हैं, बहुत जल्दी ग्रो करता है। तो अगर ऐसा ही केस आपके साथ है तो मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। आपको सबसे पहले लार्ज कैप या large cap and mid cap जो Mutual Funds हैं इनमें इन्वेस्ट करके आपको देखना चाहिए, वहाँ से आपको कैसे रिटर्न्स मिल पा रहे हैं, वो चीज़ें कैसे काम करती हैं। मतलब कुछ समय मुझे लगता है कि आपको इन सब चीज़ों को समझने में लगाना चाहिए, जैसे कि क्या क्या इन्वेस्टिंग ऑप्शंस आपके पास हैं, एसआईपी कैसे काम करती है, लमसम में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो लमसम कैसे काम करता है, आप अपनी एज के हिसाब से कैसे रिस्क मैनेज कर सकते हैं, कैसे आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्स कर सकते हैं, अलग अलग कैटेगरीज को आप समझिए, इंडेक्स क्या चीज़ है या बेंचमार्क किस चीज़ को बोलते हैं। मतलब अभी आपके पास बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप सीख सकते हैं। मतलब आपकी कोई ऐसी ट्रेन नहीं छूटी जा रही है कि अगर आप अभी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे तो आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, ऐसा मौका आपको दोबारा नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन अगर आप लोगों की सुनी सुनाई बातों में आके जिनमें उन्होंने इन्वेस्ट किया है आप भी उन्हीं में इन्वेस्ट कर देंगे तब आपको ज़्यादा नुकसान जरूर हो जाएगा। या फिर अगर आप न्यूज़ से इन्फ्लुएंस होकर स्टॉक्स चूज करना शुरू कर देते हैं, या फिर आपने बहुत सारे यूट्यूबर्स की वीडियोस देखी होंगी कि ये वाला स्टॉक एक मल्टी बैगर स्टॉक है जो कि अगले तीन से छः महीने में आठ सौ परसेंट तक ग्रोथ करने वाला है, मतलब इस तरह की चीज़ें मेरे ख्याल से आपको ज़्यादा नुकसान पहुंचा देंगी। तो मेरे ख्याल से आप अपने आप को अभी समय दीजिए, थोड़ा सा समझिए, सीखिए, देखिए, उसके बाद आपको Small Cap Mutual Fund में इन्वेस्ट करने के लिए आना चाहिए। तीसरे नंबर पे आ जाते हैं लो पेशेंस वाले लोग। मान लीजिए कि आप आज एक Small Cap Mutual Fund में पैसा इन्वेस्ट करते हैं और वो Mutual Fund आपको अगले एक दो महीने में कुछ अच्छी ग्रोथ देना स्टार्ट कर देता है, मतलब आपको आराम से दस बारह परसेंट के रिटर्न्स मिल जाते हैं।
तो आपके अंदर एक काफ़ी अच्छी फीलिंग आती है, काफ़ी पॉजिटिव फीलिंग आती है कि यार ये तो बड़ा ही आसान था, बस मैंने इन्वेस्ट किया और मुझे आराम से दस बारह परसेंट के रिटर्न्स मिल गए। लेकिन अचानक से मार्केट में कुछ ऐसा हो जाता है कि जो रिटर्न्स आपको दस बारह परसेंट के पॉजिटिव मिल रहे थे, वो अचानक से आप अगले महीने देखते हैं तो वो रिटर्न्स आपको minus twenty percent, minus thirty percent के मिल रहे हैं। मतलब जो पॉजिटिव फीलिंग अभी तक आपको आ रही थी, अब वो पॉजिटिव फीलिंग नेगेटिव फीलिंग में बदल गई है। तो ऐसे में क्या आप रिलैक्स रह पाएंगे, क्या आप अपने पेशेंस रख पाएंगे? और अगर वर्स्ट केस में यही नेगेटिव रिटर्न्स आपको अगले तीन साल या चार साल तक भी लगातार मिलते रहते हैं, यानी कि आपने लमसम में इन्वेस्ट किए थे एक लाख रुपए, अब वो एक लाख रुपए पिछले तीन चार साल में घटकर रह गए हैं खाली साठ हजार रुपए, तो क्या आप ऐसे में अपने पेशेंस रख पाएंगे? अगर रख पाएंगे तो आप बिल्कुल स्मॉल कैप के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं, आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका जवाब नहीं में है, आप इतने पेशेंस नहीं रख सकते, तो मेरे ख्याल से आपको Small Cap Mutual Fund से काफी ज्यादा दूर रहना चाहिए, क्योंकि Small Cap Mutual Fund आपको काफी ज्यादा स्ट्रेस दे सकता है। और ये जो एग्जाम्पल मैंने अभी अभी आपके सामने रखा है, ये एग्जाम्पल एक्चुअली मेरे मन से बनाया हुआ एग्जाम्पल नहीं है, ये चीज़ एक्चुअली में पीछे रिपीट हो चुकी है। अगर आप नज़र डालेंगे और यहाँ पर देखेंगे तो जनवरी 2008 से लेके जनवरी 2014 तक अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक्चुअली में कोई खास रियल ग्रोथ यहाँ पर देखने को आपको नहीं मिलेगी। मतलब यहाँ पर सीधे छह साल का ग्राफ आ जाता है कि इस छह साल में यहाँ पर रिटर्न्स यहाँ पर लोगों को नहीं दिए थे। और दूसरा केस हमारे पास आ जाता है दिसंबर 2013 से लेके जनवरी 2017 तक का, जहाँ पर एक्चुअली में यहाँ पर कुछ खास रिटर्न्स देखने को नहीं मिले थे। और तीसरा ग्राफ हमें देखने को मिलता है दिसंबर 2017 से लेके दिसंबर 2020 तक का, यहाँ पर भी इन्वेस्टर्स को इन दो डेट रेंज के बीच में कुछ भी खास रिटर्न्स देखने को नहीं मिले थे। तो इतने लंबे स्पैन में, मतलब छह छह साल तक की कोई भी ग्रोथ नहीं, या फिर दो साल या तीन साल तक की कोई भी ग्रोथ नहीं, ऐसे में आप कितने पेशेंस रख पाते हैं, आपको इसके बारे में सोचना चाहिए। चौथा पॉइंट आ जाता है लेस टाइम। अभी कुछ समय पहले एक व्यूअर का इंस्टाग्राम पे मेरे पास मैसेज आया था जिसमें उन्होंने मुझसे पूछा था कि सर तीन साल बाद मेरी बहन की शादी है, मैं कुछ पैसा इन्वेस्ट करना चाहता हूँ जिससे कि तीन साल बाद मेरे को कुछ अच्छे ग्रोथ के साथ पैसा मिल पाए, तो क्या मैं सारा पैसा Small Cap Mutual Fund में इन्वेस्ट कर सकता हूँ, वहाँ पर क्या मुझे अच्छी ग्रोथ मिल सकती है? अब क्योंकि ये स्टॉक मार्केट है और स्टॉक मार्केट में रिटर्न्स की गारंटी बिल्कुल भी नहीं होती, अगले दो साल में या तीन साल में क्या होने वाला है, आपको कितने रिटर्न्स मिलने वाले हैं, मुझे नहीं लगता कि इसके बारे में कोई भी प्रिडिक्ट कर सकता है। तो बहुत से लोगों ने कोरोना आने से जस्ट पहले यानी कि सितंबर 2019 के आसपास स्मॉल कैप में पैसा इन्वेस्ट किया होगा, ये सोच के कि स्मॉल कैप में अभी काफ़ी बड़ा डाउनफॉल आया था, अब मार्केट ने रिकवर होना स्टार्ट किया है, तो अगर ऐसे समय में मैं अपना पैसा इन्वेस्ट कर देता हूँ, एक लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर देता हूँ, तो कम से कम दस बारह या पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स तो मिल ही जाएंगे। लेकिन एक्चुअली में हुआ क्या, कुछ ही महीनों बाद जो बारह पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, उनको मिले पचास साठ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स, यानी कि दस लाख रुपए घटकर रह गए खाली पचास साठ हजार रुपए। तो ऐसे में जो लोग बहुत ज़्यादा पैनिक कर गए होंगे या जिनके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं होगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए, उनको पैसे की जरूरत होगी, तो ऐसे लोगों ने अपना पैसा जब विड्रॉ किया होगा तो उनके हाथ में कुछ भी नहीं लगा होगा। लेकिन वहीं पर जो दूसरे लोग थे जिनके पास एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा समय था, बहुत लंबे समय के लिए वो इन्वेस्ट कर सकते थे, तो उन लोगों ने अपनी पोजीशन वहाँ पे होल्ड करके रखी होगी, अपनी कोई भी स्टॉक या कोई भी म्यूचुअल फंड रिडीम नहीं करवाए होंगे, तो उन लोगों को वहाँ पर जब मार्केट ने रिकवरी दी तो उस वक्त काफ़ी ज़्यादा फायदा देखने को मिला था। तो कोरोना के बाद मार्केट रिकवरी के टाइम पे एक्चुअली में लोगों को डेढ़ सौ परसेंट से लेकर दो सौ परसेंट तक के एब्सोल्यूट रिटर्न्स देखने को मिले थे। इसलिए मैंने अपने सबसे पहले वाले पॉइंट में कहा था कि लो पेशेंस वाले लोगों को बिल्कुल स्मॉल कैप से दूर रहना चाहिए, इनफैक्ट स्टॉक मार्केट से ही दूर रहना चाहिए। अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है तो आपको स्टॉक मार्केट में अपना पैसा बिल्कुल भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो वापस अपने पॉइंट पे आते हैं, तो अगर आपके पास अच्छा खासा समय है, आप लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आपके पास अभी सात आठ साल हैं, तो आप अपने पोर्टफोलियो में से दस परसेंट या पंद्रह परसेंट या बहुत ज़्यादा हो गया, आप बहुत ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो ट्वेंटी परसेंट तक का अमाउंट आप Small Cap Mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास इतना समय नहीं है, आपको अगले तीन साल में या पाँच साल में पैसे वापस चाहिए ही चाहिए, तो स्मॉल कैप के अलावा जो दूसरी कैटेगरी है, प्रेफरेबली लार्ज कैप या मिड कैप या large cap and mid cap, in mutual fund में आपको पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप रिस्क और भी कम करना चाहते हैं तो आप hybrid fund with dynamic asset allocation में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब आपके मन में एक सवाल या एक डाउट यहाँ पर आ सकता है कि रंजन भाई यहाँ तो आप कुछ और ही कह रहे हो, आपने जब top two small cap mutual fund की वीडियो बनाई थी उस वीडियो के एंड में आपने कहा था कि Small Cap Mutual fund को कभी भी लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं कि मैं यहाँ पर अभी भी आपको Small Cap Mutual fund में बहुत लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए नहीं कह रहा हूँ। मैं बस ये कह रहा हूँ कि भगवान ना करे अगर मार्केट में कल को कोई नेगेटिव इवेंट आ जाता है जिसकी वजह से आपके रिटर्न्स बहुत ज़्यादा नेगेटिव में चले जाते हैं, तो उनको रिकवर करने के लिए आपके पास एम्पल समय या इतना समय होना चाहिए कि जब मार्केट अपने आप को रिकवर करे तो आपका वो जो लॉस है वो वापस से रिकवर हो जाए। तो आपके पास इतना समय होना चाहिए कि आप रिकवरी का वेट कर सकें, आपको बहुत ज़्यादा पैसे की अचानक से जरूरत ना पड़े। तो स्मॉल कैप में लॉन्ग टर्म से बेटर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट क्यों होती है, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ। उस वीडियो में मैं आपको with example, with proof, with all comparison मैं आपको बताऊंगा। आप बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जैसे ही मैं वो वीडियो अपलोड करूंगा आपको वो वीडियो मिल जाएगी। और आज की इस वीडियो के जरिए मैं आपको एक बुक जरूर यहाँ पे सजेस्ट करना चाहूंगा। इस बुक का नाम है लर्न टू अर्न। ये बुक आपको स्टॉक मार्केट की बहुत अच्छी नॉलेज दे सकती है जो कि आपको इन्वेस्टमेंट करने में काफी ज्यादा हेल्प करेगी। और क्योंकि समय और पेशेंस की हमने बात करी ली है तो मैं आपको बता दूं कि इस बुक को कंप्लीटली पढ़ने की बजाय आप इस बुक की बुक समरी KUKU FM पर सुन सकते हैं, वो भी अपनी रीजनल लैंग्वेज में। Kuku FM is India's leading audio book platform with more than one thousand hours of content library and over four point five star rating on Play Store. और सबसे अच्छी बात यह कि KUKU FM पे 12 मार्च से लेकर 20 मार्च तक चल रही है होली सेल, यानी कि अगर आप कोड यूज़ करते हैं HOLI50 तो जो KUKU FM का थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ का सब्सक्रिप्शन है ये आपको मिलेगा फ्लैट फिफ्टी परसेंट के डिस्काउंट पे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। इस ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। पांचवें पॉइंट की बात करते हैं। पांचवी कैटेगरी आ जाती है people who want quick money. अगर आप ये सोच के Small Cap Mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं कि क्योंकि इसने पिछले एक दो साल में पचास से साठ परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं तो अगर आज मैं भी अपना पैसा इसके अंदर इन्वेस्ट कर देता हूं तो मुझे मरे से मरा पच्चीस से तीस परसेंट तो रिटर्न्स मिल ही जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा सोचना आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आपको यहाँ पे पच्चीस, तीस या पैंतीस परसेंट के रिटर्न्स नहीं मिल सकते, लेकिन हाँ इतने रिटर्न्स आपको मिल जाए इसकी कोई गारंटी भी नहीं है, क्योंकि बात यहाँ पे फिर से वही आ जाती है कि स्टॉक मार्केट हमेशा एक जैसी नहीं रहती and past returns do not guarantee similar returns in future. तो किसी म्यूचुअल फंड ने पास्ट में कितने रिटर्न्स दिए हैं ये आपको सिर्फ हेल्प करेगा उस म्यूचुअल फंड को चूज करने में, लेकिन वो म्यूचुअल फंड अगेन आपको अगले एक दो साल में या तीन साल में सेम रिटर्न्स दे देगा ऐसा पॉसिबल नहीं है। और क्योंकि आप Small Cap Mutual fund में पैसा इन्वेस्ट करने की बात कर रहे हैं, यानी कि आप एक ऐसी मार्केट में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं जो कि बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है, कभी बहुत ज्यादा ऊपर है, कभी बहुत ज्यादा नीचे है, मतलब यहाँ पर किसी भी तरह के रिटर्न्स की गारंटी आपको नहीं मिल सकती। तो अगर आप ये सोच के Small Cap Mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं कि आपकी यहाँ पे वेल्थ बहुत तेजी से ग्रो करेगी, बहुत जल्दी ग्रो करेगी, आपका पैसा बहुत जल्दी डबल हो जाएगा, तो ऐसा सोचना आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा।
मेरे ख्याल से आपको सिर्फ अपनी वेल्थ ग्रो करने पे ध्यान देना चाहिए, ना कि क्विक मनी में। तो दोस्तों ये जो पांच कैटेगरी या पांच माइंडसेट मैंने आपको बताए हैं, अगर आप इनमें से किसी भी एक माइंडसेट में आते हैं, अगर आपके ऊपर इनमें से कोई भी एक पॉइंट अप्लाई होता है, तो मेरे ख्याल से आपको Small Cap Mutual Fund में इन्वेस्ट करने से पहले तीन चार बार या पांच बार सोचना चाहिए, क्योंकि जिस इंप्रेशन के साथ या जिस एक्सपेक्टेशन के साथ आप Small Cap Mutual Fund में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, यहाँ पर चीज़ें हो सकता है कि बिल्कुल वैसे काम ना करें। तो दोस्तों I hope इस वीडियो के जरिए आपको स्मॉल कैप और स्मॉल कैप से रिलेटेड जो रिस्क है और आपको स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इस डिसीजन मेकिंग में आपको हेल्प जरूर मिलेगी। तो अगर ये आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे बताएं। आप अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में भी पोस्ट कर सकते हैं। और जैसे मैंने बताया कि नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आने वाली है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.